नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल SPIRITUAL TREE में। तुलसी की मंजरी के 10 महत्वपूर्ण उपाय। तुलसी के पौधे पर जब मंजरी आने लगे तो इसे बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। कहते हैं कि तुलसी पर मंजरी आने लगे तो समझो मां लक्ष्मी आप पर मेहरबान होने वाली है। आज हम आपको इसी मंजरी के कुछ खास उपाय बताने वाले हैं। इन उपायों से मां लक्ष्मी और भगवान विष्णु की कृपा हम सब पर बनी रहेंगी। अगर आपके घर में रुपए पैसे को लेकर तनाव बढ़ रहा है, अच्छी खासी कमाई होने के बाद भी सुख शांति नहीं है और रोजाना झगड़े होते हैं तो तुलसी की मंजरी के उपाय आपकी समस्या को कम कर सकते हैं। तुलसी को धन की देवी मां लक्ष्मी का ही रूप माना जाता है। तुलसी के पेड़ पर हरी मंजरी का आना बहुत ही शुभ माना जाता है। तुलसी की मंजरी के कुछ उपाय करके आप मां लक्ष्मी को प्रसन्न कर सकते हैं, आपकी समस्याएं दूर हो सकती हैं। आइए देखते हैं कौन से हैं उपाय। पहला उपाय, गुरुवार का दिन भगवान विष्णु को समर्पित होता है और उनको तुलसी सबसे प्रिय है। हर गुरुवार को श्री हरि के चरणों में तुलसी की मंजरी अर्पित करें। ऐसा करने से आपके आर्थिक कष्ट दूर होते हैं और आपके धन में बरकत होती है। आपका रुका हुआ पैसा वापस मिलने लगता है और आपकी आय में वृद्धि होती है। दूसरा उपाय, यदि आप चाहते हैं कि मां लक्ष्मी आपके घर में सदा वास करें और उनकी कृपा आप सब पर बनी रहे तो लाल रंग के कपड़े में तुलसी की मंजरी को बांधकर अपने घर के धन के स्थान में रख दें। ऐसा करने से आपको आर्थिक समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ेगा। तीसरा उपाय, जिस घर में कलह रहती है और अक्सर लड़ाई झगड़े होते हैं, वहां तुलसी की मंजरी का यह प्रयोग करना विशेष रूप से फलदायी हो सकता है। गंगा जल में रोजाना तुलसी की मंजरी को मिलाकर पूरे घर में छिड़क दे। ध्यान रहे दाने पैरों में ना आए। इस उपाय से आपके घर में सुख, शांति और संपन्नता बनी रहेगी। चौथा उपाय, तुलसी का उपाय शुक्रवार को करना बहुत शुभ माना जाता है। माता लक्ष्मी की पूजा में शुक्रवार को तुलसी की मंजरी जरूर चढ़ाएं। उपाय को करने से आपके ऊपर मां लक्ष्मी की कृपा सदैव बनी रहती है और धन का प्रवाह बढ़ता है। पांचवां उपाय, आर्थिक स्थिति में सुधार के लिए लाल रंग के कपड़े में मंजरी लपेटकर अपने धन रखने वाले स्थान पर रख लें। इससे घर में बरकत रहती है और परिवार के सदस्य तरक्की करते हैं। छठा उपाय, तुलसी की मंजरी को पूजा के स्थान पर रखने से यह धन को आकर्षित करती है और घर में सदैव समृद्धि बनी रहती है। तुलसी को माता लक्ष्मी का रूप भी माना जाता है, इसलिए यदि आप मंजरी को माता लक्ष्मी की तस्वीर के पास रखते हैं तो आपके लिए बहुत लाभदायक हो सकता है। सातवां उपाय, मंजरी के पानी से करें शुद्धिकरण। घर के उत्तरी कोने में एक तांबे के लोटे में जल भर कर रखिए और इसमें तुलसी की मंजरी डालें।
ऐसा माना जाता है कि इससे यह जल बहुत पवित्र हो जाता है और घर की सभी नकारात्मक ऊर्जाएं इस जल में अवशोषित हो जाती हैं। इस उपाय से आपके घर में सदैव समृद्धि बनी रहती है और सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है, जिससे आपकी मानसिक स्थिति अच्छी बनी रहती है। आठवां उपाय, यदि आप तुलसी की मंजरी के पानी से शिवलिंग का अभिषेक करती है तो आपके जीवन में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होगा। इस उपाय से शिव पूजन का लाभ भी मिलता है। इसके लिए आप एक तांबे के लोटे में जल लें और उसमें तुलसी की कुछ मंजरी डालें। इसे थोड़ी देर के लिए ढककर रख दें। फिर इसी जल से शिवलिंग का अभिषेक करें तो इस उपाय से आपके जीवन की बाधाएं दूर हो सकती हैं। नौवां उपाय, विवाह में आ रही दिक्कतों को दूर करने और सुखी वैवाहिक जीवन के लिए दूध में तुलसी की मंजरी मिलाकर शिवलिंग पर चढ़ाएं। मान्यता है कि ऐसा करने से विवाह में आ रही सभी बाधाओं से छुटकारा मिलता है और जल्द विवाह के योग्य बनते हैं। हालांकि भगवान शिव और गणेश जी को तुलसी चढ़ाना वर्जित माना गया है, लेकिन मंजरी चढ़ा सकते हैं। इसी तरह तुलसी के मंजरी के कई और फायदे भी हैं, तो आइए जानते हैं इन फायदों के बारे में और फिर जानेंगे इनका इस्तेमाल कैसे करें। दसवां उपाय, तुलसी की मंजरी में भरपूर मात्रा में एंटीबायोटिक एंटी पाया जाता है। दोस्तों, वीडियो देखने और सुनने के लिए धन्यवाद। पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट करें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें और हमारे लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए बेल आइकन की घंटी जरूर प्रेस करें। मिलते हैं एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। ओम नमः शिवाय।